Modular kitchen भाग दो। चिमनी। जब भी मॉड्यूलर किचन का निर्माण करें, चिमनी लगवाने की सोचकर ही खिड़की रखें एवं खिड़की की डिजाइन करें। अक्सर हमने देखा है कई बार बजट नहीं होता, हम इसको छोड़ देते हैं और आगे चलकर जब भी हम चिमनी लगाने की सोचते हैं तो तोड़ा फोड़ी होती है, जिसके कारण हमें काफ़ी नुकसान होता है। चिमनी के लिए बीच में दीवार और आसपास खिड़की रखें। चिमनी का होल पाइप का छः इंच ज़रूर रखें ताकि बाद में तोड़ा फोड़ी ना हो। कैबिनेट बनाते समय भी चिमनी की जगह चौबीस इंच से लेकर बत्तीस इंच तक छोड़कर रखें। एग्जॉस्ट, एक एग्जॉस्ट भी ज़रूर रखें ताकि साधारणतः धुआं को बाहर निकाल सके, हमेशा चिमनी का इस्तेमाल करना ना पड़े। विंडो, मॉड्यूलर किचन बनाते समय ध्यान रखें विंडो की साइज़ हमेशा थोड़ी बड़ी रखें। यदि संभव हो सके तो पूर्व दिशा की ओर बनाएं ताकि भरपूर रोशनी आपको सूर्योदय एवं सूर्यास्त तक मिल सके। विंडो को किचन की प्लेटफॉर्म से 6 इंच से लेकर 12 इंच ऊपर बनाएं ताकि स्लैब को साफ करते समय परेशानी ना हो। टाइल्स, मॉड्यूलर किचन बनाते समय स्लैब व दीवार पर टाइल ज़रूर लगवाएं ताकि साफ सफाई करते वक्त परेशानी ना हो। यदि कैबिनेट बनवा रहे हैं तो स्लैब से दो फीट तक टाइल लगवाएं। टाइल हमेशा बड़ी साइज़ की लगवाएं जो आजकल मार्केट में उपलब्ध है। इलेक्ट्रिक पॉइंट, अपने परिवार की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए एवं इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट जो भी आप उपयोग करना चाहते हैं उसी अनुसार इलेक्ट्रिक पॉइंट किचन में लगवाएं, जैसे कि micro oven, mixer, juicer, fridge, RO, geyser इत्यादि के पॉइंट ज़रूर लगवाएं। पावर सॉकेट 16 एम्पियर से अधिक के और ढाई एम एम का वायर ज़रूर लगवाएं ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो सके। एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, गैस स्टोव के पास कोई भी इलेक्ट्रिक पॉइंट ना छोड़ें। आरओ, आरओ की जगह सिंक के ऊपर ही लगवाएं ताकि अतिरिक्त पानी यदि कोई गिरे तो सिंक के ऊपर गिरे और उसी अनुसार प्लम्बर से पॉइंट लगवाएं। गीजर, रसोई में गीजर ज़रूर लगवाएं। गीजर की साइज़ स्मॉल रखें, एक लीटर डेढ़ लीटर से ज़्यादा का बड़ा गीजर नहीं लगवाएं। उसे आरओ के ऊपर ही आप पॉइंट छुड़वा दें, वहाँ लगवा सकते हैं। फ्रिज, फ्रिज का संभव हो सके तो रसोई में ही रखें ताकि बार बार सामान लाने जाने के लिए इधर उधर जाना ना पड़े। इसके लिए स्लैब के बीच में बत्तीस इंच से लेके छत्तीस इंच तक का स्पेस छोड़ देवें ताकि भविष्य में जब भी फ्रिज आप लगवाना चाहिए तो आप उस एरिया में फ्रिज रख सकते हैं। स्टोरेज स्टोरेज के लिए आप अतिरिक्त कैबिनेट भी बनवा सकते हैं ताकि आपका सामान बाहर खुला न छोड़े और किचन की सुंदरता बनी रहे। कैबिनेट कैबिनेट बनाते समय आप ध्यान रखें, आप किचन को लाइफ टाइम बनवा रहे हैं या इसका इंटीरियर आगे चलकर चेंज करेंगे। यदि बजट कम है तो आप पार्टिकल बोर्ड से कैबिनेट एवं पल्ला बनवा सकते हैं। यदि बजट अच्छा है तो आप वाटरप्रूफ बोर्ड का इस्तेमाल कर कैबिनेट बनवा सकते हैं। पार्टीशन, यदि बजट कम है तो आप ईंटों का पार्टीशन बनाकर साधारणतः लकड़ी के पल्ले से किचन बनवा सकते हैं। यदि मॉड्यूलर किचन बनवा रहे हैं तो मार्बल पार्टीशन दो फीट बाई ढाई फीट के बने बनाए पार्टीशन मार्केट में मिलते हैं। इससे हमें एरोलाइट एवं मार्बल वेस्टेज दोनों की बचत होगी और टाइम की भी बचत होगी। पार्टीशन खड़ा करते समय या तो आर्किटेक्ट से डिज़ाइन लेवे या खुद डिज़ाइन करें या मार्केट में बास्केट की साइज़ का पता करें। दो पार्टीशन के बीच की दूरी उन्नीस इंच, इक्कीस इंच या तेईस इंच रखें ताकि बाद में बास्केट लगाने पे दिक्कत ना आए। दोस्तों, ये थी कुछ मॉड्यूलर किचन संबंधित जानकारी। आगे के वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो इसका नेक्स्ट पार्ट थ्री ज़रूर देखिए। वीडियो में बने रहें, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें। जय हिंद।